तो यह जो गजल है इसको एक सज्जन कहते हैं कुर्ते वाली नहीं कैपरी वाली गजल है तो यह गजल देखी इसका शीरशक है उन्वान है ना समझ कि पापा कहते हैं कि जिन्दगी को खेल ना समझ पापा कहते हैं कि जिन्दगी को खेल ना समझ तिरी नौकरी अच्छी है इसे जेल ना समझ तो ये तब की लिखी हुई है जब मैं नौकरी छोड़ना चाह रहा था और घर वाले रोक रहे थे पापा कहते हैं कि जिन्दगी को खेल ना समझ तिरी नौकरी अच्छी है इसे जेल ना समझ संICIA बाइ समझ नहीं कहां तक पहुंच रही है कि मर्द की चूडियां है इसलिए सपनों के सबतिकल को तो अपनी बेल ना समझ पापा कहते हैं कि जिंदगी को खेल ना समझ तेरी नौकरी अच्छी तो है इसे जेल ना समझ और फिर जैसे ही आपना कुछ passion follow करना चाहते है न एकदम से आपे घरवाले गरीब हो जाएंगे एकदम से middle class से lower middle class हो गया और फिर वो centi बाते घर में यूँ चलती है तो उस पापा कहते हैं कि हम middle class हैं हम middle class पापा कहते हैं कि हम middle class हैं कोई Arby शेक नहीं अर्बी शेक पे गौर कीजे संजवाई की पापा कहते हैं कि हम middle class है कोई अर्बी शेक नहीं इसलिए अपने भाव बढ़ा कर खुद को तेल ना समझ पापा कहते हैं कि जिन्दगी को खेल ना समझ तेरी नौकरी अच्छी है इसे जेल ना समझ और क्योंकि फिर मैं अपना passion फॉलो करने के लिए Bombay जाना चाहता हूँ सबकी तरह तो पापा की उस पी एक take है तो देखे कि पापा कहते हैं कि तेरी value होगी जादा तेरी value होगी जादा Bombay के बजार में मगर तु exclusive है खुद को for sale ना समझ पापा कहते हैं कि जिन्दगी को खेल ना समझ तेरी नौकरी अच्छी है इसे जेल ना समझ और इसका आखरी शेर है जिस सुनके जब पापा कहते हैं सुनके थोड़ी सी फड़ जाती है दिल को दुख होता है जैसे कि मैं इंजिनियर हूँ और मैं अपने दुखड़े और रो पुड़े हो सकते होंगे, वो हर चीज समा लिए हैं अपने अंदर, तो शेर देखिए पापा आखरी शेर कहते हैं कि मैं भी तो इंजीनियर हूँ, बस तुझे ठीक नहीं कर सका, पापा कहते हैं कि मैं भी तो इंजीनियर हूँ, बस तुझे ठीक नहीं कर सका, पर यह सिर्फ मेरी एक backlog है, मुझे fail ना समझ, पापा कहते हैं कि जिन्दगी को खेल ना समझ, तेरी नौकरी अच्छी है, इसे jail ना समझ